Hello everybody, my name is Shivani. Welcome to my English classes. आपका मेरी English classes में स्वागत है. मैं आपको शुरू से English सीखने में मदद करूँगी. चले देर किस बात की. Let's start from the beginning. Beginning मतलब शुरुआत. तो शुरुआत में हम क्या सीखेंगे? A, B, C, D. अरे नहीं, नहीं, मत चाहिए. A, B, C, D आपको आती है, मुझे मालूम है. पर शायद आप कुछ नया सीख ले आज. तो चाहिएगा मत, जब तक वीडियो खतम न हो. Watch it till the end. A से Z तक हम इसको क्या कहते हैं? Alphabet. A से Z तक Alphabet होते हैं. Together, एक साथ इनको, पूरे सेट को हम Alphabet कहते हैं. इसमें 26 letters होते हैं. Alphabet में 26 letters होते हैं. A, B, C, D, ये सारे letters हैं. और एक अलग-अलग letter हैं. और एक साथ मिलकर ये Alphabet बनाते हैं. ठीक है न? याद रहेगा? Okay, now let's move on. अब हम क्या सीखेंगे? उच्चारन. हम उच्चारन में भी गलती करते हैं. देखिए मैं कैसे बोलती हूँ? ध्यान से देखिएगा. सुनिएगा. देखना नहीं, सुनना है. ठीक है, ध्यान से सुनिएगा. A, B, C, D, E, F, F, G, H, H, H नहीं, H. A, B, C, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, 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 M, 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 N, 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 O, P, Q, R, S, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z को Z भी कहा जाता है. Americans, Z को Z कहते हैं. तो आज आप A, B, C, D को ठीक से प्रणाउंस करने की कोशिश कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा. याद रखिए, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, English सीखना बहुत मुश्किल है फिर्ण। Otherwise, it's very easy. कोई डरने की बात नहीं है. हम छोटे-छोटे स्टेप्स लेंगे. धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे. पर क्या याद रखना है? प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है. ओके, बाई, सी यू.